Hi everyone, welcome to Magnet Brains. This is Palak Rakhyani. इस सेशन में हम देखने वाले हैं food chain, food web and trophic level की कहानी, यानी class 10th Biology का नया चैप्टर ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है जिसका नाम है Our Environment. इससे पिछले सेशंस में हम ऑलरेडी स्टोरी देख चुके हैं कि भाई इंट्रोडक्शन क्या था चैप्टर का एंड इकोसिस्टम क्या होता है। नाउ इस पर्टिकुलर सेशन में आपको ये तीन टॉपिक्स बहुत ही अच्छे से देखने को मिलेंगे। अब कुछ स्टूडेंट्स का सवाल रहता है कि मैम ये वीडियो क्या पर्टिकुलरली सिर्फ National Science Olympiad के लिए है, तो मैं आपको बता दूं बेटा NSO क्यों कंडक्ट किया जाता है। It is because जो आपकी NCERT CBSE board की तैयारी है उसी को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तो यानी जितने भी टॉपिक्स हैं प्योरली NCERT based होते हैं, so surely you all can watch this video. Video के एंड तक बने रहना, बिल्कुल डाउट्स को क्लियर करना एंड कमेंट सेक्शन में भी बने रहना है अपने को जो भी क्वेश्चंस मैं पूछूं। आपको बता दूं Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको देता आ रहा है बिल्कुल फ्री एजुकेशन केजी से लेके ट्वेल्थ क्लास तक। अब जल्दी से शुरुआत करते हैं इस सेशन की, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन दे दूं। अब आपको Magnet Brains पे मिलती हैं बुक्स एंड E-books, यानी जितना क्वालिटी एक नंबर कंटेंट आपको दिखता है उसी को हमने डाल दिया है इन बुक्स एंड E-books में। कैसे अवेल करना है तो सिंपल सा प्रोसेस है, नीचे डिस्क्रिप्शन है उसमें एक लिंक दिया है, उस लिंक पे क्लिक कीजिए तो एक फॉर्म खुलेगा, उस छोटे से फॉर्म को आपको फिल करना है, then हमारी एमबी की टीम आपसे जल्द से जल्द कॉन्टैक्ट करेगी। So let's start this session without wasting any time. शुरुआत करते हैं भाई। चलिए अब food chain, food web, trophic level, ये चैप्टर पहले ही बता चुकी हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग है एंड काफ़ी स्कोरिंग है। इसमें पिछले चैप्टर्स जैसे कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, जैसे रिप्रोडक्शन, हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन में एकदम जो है अपन को, अम, बहुत सारे कंसेप्ट पढ़ने थे, इसमें ऐसा नहीं है। इसमें सिंपल सी स्टोरी है एंड जब चैप्टर का नाम है Our Environment, तो यानी आपके आसपास की चीज़ों की बात है। अब क्विकली से जितनी चीज़ें पढ़ी हैं हर सेशन में हम उसे रिकॉल करते हैं। रिकॉल इसलिए किया जाता है ताकि आगे की बात समझ आए। अब हमने देखा था इकोसिस्टम क्या होता है भाई। इकोसिस्टम की एक सिंपल सी डेफिनेशन जिस जिसको भी याद हो कि quickly tell me in the comment section. आते ही पलक मैम ने दे दिया है आपको एक काम, यानी ऐसा नहीं है बिल्कुल रटी हुई डेफिनेशन। आपके हिसाब से इकोसिस्टम क्या होता है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। मेरे हिसाब से तो मुझे लगता है यार इकोसिस्टम वो है जो मेरे आसपास लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स हैं उससे मिलके बनता है। आपको क्या लगता है वो आप बताइए भाई। तो ये कहानी है इकोसिस्टम की। लिविंग एंड नॉन लिविंग के बीच में रिश्ते चलते रहते हैं, इंटर रिलेशन है भाई। यानी आज अगर हम समझे हम ह्यूमन बींग्स हैं, वी आर द सुपीरियर, तो ऐसा नहीं है यार, क्योंकि हम यहाँ पे किसकी वजह से हैं, ये अपने इन्वायरमेंट की वजह से।
आज अगर हमारे पास प्लांट्स नहीं होते, दूसरे ऑर्गेनिजम्स नहीं होते, तो हम सर्वाइव नहीं करते। चलो ये तो लिविंग की बात हो गई। नॉन लिविंग यानी एबायोटिक कंपोनेंट्स की अगर बात करें तो हवा, पानी, टेम्परेचर, इन सब का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है ये पूरे बायोस्फीयर के एग्जिस्टेंस में। तो यानी हम इतना समझे कहीं ना कहीं जो चीज़ें चलती आ रही हैं वो अपने हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है, जो इंटरेक्शन होते हैं सराउंडिंग्स में वो भी अपने हिसाब से एकदम बढ़िया है। अब यहाँ पे food chain वर्ड पहले आ रहा है तो इसी इंटरेक्शन की बात है, यानी मैं जितनी बातें कह रही हूँ ना उनका कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं रिलेशन या मतलब निकलेगा, तो अच्छे से मेरी बात को सुनते जाना। Food chain, अब फूड का मतलब तो बोलो मैम, इसका मतलब तो बताओ ही नहीं, ये बोलोगे तो सिर्फ आपको ही नहीं मुझे भी भूख लगने लगेगी। तो फूड यानी भाई खाने की बात है। अब चेन क्या होता है? तो चेन वर्ड को अगर मैं सिंपली कहूँ तो यानी कोई चीज़ एक दूसरे से कनेक्टेड है। जैसे बचपन में कुछ गेम्स खेलते थे हम, चेन वगैरह, खैर अभी भी खेलते होंगे कि जैसे यहाँ पे मैं हूँ, ऐसे पांच छह और फ्रेंड्स हैं, हमने एक दूसरे के हाथ पकड़ के क्या बना ली, एक चेन बना ली। सिंपल बात है ना, इतनी तो चेन के बारे में समझते हो। तो food chain बेसिकली क्या होता है, ये भी एक ऐसा रिलेशन है जिससे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के आपस के बीच में एक चेन बन जाती है, डिपेंडेंसी दिखाती है। तो आइए मेरी लैंग्वेज में तो बातों को समझोगे ही, लेकिन क्योंकि बुक्स में जो है आपको ये लैंग्वेज दी रहती है, साइंटिफिक लैंग्वेज होती है, एंड प्रश्न भी इसी से आते हैं, questions are asked from this, so let's start reading about it. Food acts as a fuel to provide energy to do work. It is true for all living organisms. अब फूड क्यों चाहिए? फूड को फ्यूल कहा गया है। फ्यूल जैसे गाड़ी को चलाने के लिए फ्यूल देना पड़ता है, डीजल, पेट्रोल, वैसे ही अपनी यानी इंसानों की या लिविंग ऑर्गेनिजम्स की गाड़ी चलने के लिए क्या चाहिए? फूड चाहिए भाई। हमें पता है कि खाने के बिना यार कुछ ही टाइम तक हम एग्जिस्ट कर पाते हैं, है ना, कुछ ही दिन आप मान लो, क्योंकि एनर्जी चाहिए। वहाँ तो सिर्फ मियर एग्जिस्टेंस होगा। मान लो अभी जो है ना सुबह ब्रेकफास्ट करके नहीं निकले तो दिन में ना ऐसे ऐसे नींद आने लगेगी या थकान लगेगी, तो वहाँ से दिखने लगता है कॉन्सिक्वेंस कि कैसे फूड हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। और ये सिर्फ ह्यूमन बींग्स के लिए ट्रू नहीं है, ये हम ऑलमोस्ट हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में माने। जैसे आप प्लांट्स की बात ले लो, बोलो मैम लिविंग ऑर्गेनिज्म कह रहे हो ना, तो आप प्लांट्स की बात करो ज़रा। तो अगर आपके घर में गार्डन हो या एक आध कोई प्लांट ही हो यार, कुछ तो रखा करो प्लांट्स वगैरह, है ना, बिल्कुल करा करो गार्डनिंग वगैरह, तो प्लांट्स वगैरह होगा, कोई पौधा होगा, आप उसी को ऑब्जर्व करो। थोड़े दिन अगर आप उस पौधे को पानी नहीं दो तो वो कैसे मुरझा जाता है, या फिर सनलाइट नहीं दो तो कहीं ना कहीं उसकी ग्रोथ रुक जाती है, उसकी पत्तियां जो हैं झड़ने गिरने लगती हैं, लीव्स। तो ऐसा क्यों? क्योंकि है तो प्लांट भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, यानी उसको भी फ्यूल की ज़रूरत है। तो विच मीन्स कहीं ना कहीं घूम फिर के living organisms are dependent on food.
Now in any given ecosystem all living organisms are linked in a systematic chain with respect to their mode of manufacturing food या feeding habitat. अब जैसे मैंने आपको कहा भाई इकोसिस्टम वर्ड बहुत बार आएगा, तो क्विकली से इसको रिकॉल कर लेते हैं, फिर से यादें ताज़ा कर लो इकोसिस्टम की। पूरी बात पढ़ चुके हैं, पूरी कहानी। इकोसिस्टम किस किस से मिलके बना है, एक सिस्टम किससे मिलके बना रहता है। अब जैसे भाई आप देखते हो हमारा चैनल Magnet Brains, अब आपको दिख रहे हैं टीचर, पर हम कहेंगे ये भाई पूरा सिस्टम है, सिर्फ हम अकेले थोड़ी ना सब कर सकते हैं, पूरी पीछे हमारी टीम रहती है। तो ये टीम क्या बना देती है, एक सिस्टम बना देती है। तो वैसे ही इकोसिस्टम अकेले नहीं चलता है, यहाँ भी दो कंपोनेंट्स, दो मेजर कंपोनेंट्स अगर मैं बात करूं मिला के बनता है। One is biotic component and the other one is abiotic component. ये बहुत ही वास्ट कंपोनेंट है, फिर से बता रही हूँ, जितने छोटे इनके नाम हैं उतने ज़्यादा वास्ट ये हैं, उतने ज़्यादा इनके अंदर जो है ऑर्गेनिजम्स या कंपोनेंट्स आते हैं। अब बायोटिक, द वर्ड बायो का मतलब क्या होता है, लिविंग। तो इसमें जितने भी लिविंग कंपोनेंट्स होते हैं या लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो आते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप ले लो एनिमल्स ले लो, आप चाहे इवन कोई भी लिविंग ले लो, इवन यूनिसेलुलर आप बैक्टीरिया फंगस ले लो, ठीक है, वो आ जाएँगे, and of course human beings आएँगे। तो लिविंग कंपोनेंट्स किसके अंडर आते हैं, बायोटिक के अंदर। क्लियर है। नेक्स्ट कम्स एबायोटिक। तो आसान सी कहानी है भाई, अगर बायोटिक के अंदर लिविंग आ रहे हैं तो एबायोटिक के अंदर कौन आ जाएँगे, नॉन लिविंग। अच्छा, अब नॉन लिविंग कंपोनेंट्स में भी मैं थोड़ी कहानी को क्लियर कर दूं। नॉन लिविंग कंपोनेंट से बेसिकली हमारा मतलब है जैसे विंड हो गई, एयर हो गया, पानी हो गया, टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी, इन सबसे मिला के बनते हैं नॉन लिविंग कंपोनेंट्स। यानी अपने जो सराउंडिंग्स हैं, सराउंडिंग्स में जितने भी लिविंग नॉन लिविंग उनसे मिलके बनता है इकोसिस्टम। यानी आप अभी कहीं भी बैठे हो, आप अपने रूम में बैठे हो, गार्डन में बैठे हो, तो आप बस अपने आसपास नजरें घुमाओ, आपको इतने सारे एग्जाम्पल्स मिल जाएँगे ना इकोसिस्टम के, अलग-अलग टाइप का इकोसिस्टम। जैसे आपके आसपास कोई मान लो घर में हो तो लिजर्ड दिख रही हो आपको, रैट दिख रहा हो, या किसी का पेट डॉग हो, वो लिविंग कंपोनेंट हो गए। या नहीं दिखने वाले भी लिविंग कंपोनेंट है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, फंगस, वो तो दिखते ही नहीं है भाई, ठीक है, ये लिविंग कंपोनेंट हो गए। नॉन लिविंग कंपोनेंट यानी अगर आप हो रूम में तो ऑफकोर्स हवा होगी, तभी तो बैठे हुए हो, एयर है, विंड है, टेम्परेचर है, so on and so forth. तो इकोसिस्टम की जितनी बात करो उतनी कम है। तो अब कहा क्या जा रहा है, ये इकोसिस्टम में लिविंग नॉन लिविंग भाई दोनों है। अब अगर देखो हवा पानी को तो क्या ही चाहिए, खाना है ना, उनको तो नहीं चाहिए, लेकिन लिविंग को चाहिए।
So in this case when we talk about food chain, याद रखो इसमें हम इकोसिस्टम के बायोटिक कंपोनेंट की बात करते हैं। Food Chain में हम इकोसिस्टम के बायोटिक यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करते हैं। तो इन एनी गिवन इकोसिस्टम जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो आपस में एक दूसरे से लिंक्ड हैं एक सिस्टमैटिक चेन से। अब वो चेन में डिपेंड करता है किस किस की डाइट कैसी है, है ना। अरे डाइट नहीं देखते हो आपके ही घर में सबकी डाइट अलग होगी। कोई एक इंसान जो है आलू की सब्जी खाता है, दूसरा नहीं खाता है। कोई कीटो डाइट पे, कोई कहता है नहीं मैं दूध नहीं पीऊंगा, कोई कहता है नहीं मुझे चावल नहीं खाना है। एक ही घर में इतनी डाइट की वेराइटी है तो भाई इतनी बड़ी अर्थ है तो इसमें कितने ऑर्गेनिज्म हैं, हर ऑर्गेनिज्म का फीडिंग हैबिट अलग है। तो उस हिसाब से हम सब एक दूसरे से कहीं ना कहीं इंटरलिंक्ड हैं। The interactions amongst various components of the environment involves flow of energy from one component of the ecosystem to another. ठीक है, अब इसका फिर से एग्जाम्पल, जितने एग्जाम्पल लो उतने कम है, और इस पूरे चैप्टर को ऑनेस्टली बता रही हूँ, समझो सिर्फ एग्जाम्पल से। अब ये लाइन को समझने के लिए अपन एक और एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मान लो आज भाई हम उठे हैं, ब्रेकफास्ट खाया है। सबसे पहले कहानी शुरुआत करो, अपने दिमाग में क्वेश्चन मार्क लेके आया करो कि कोई भी काम करते हो तो वो क्यों कर रहे हो, कोई तो रीज़न होना चाहिए भाई। अब जैसे आप सुबह उठे, आपने जो है ब्रेकफास्ट किया, ठीक है, आपने क्या किया, आपने ब्रेकफास्ट किया। अब उस ब्रेकफास्ट में मान लो आपने क्या खाया है, आपने कोई फ्रूट खा लिया, किसी भी फ्रूट की बात करते हैं, मान लो उस ब्रेकफास्ट में आपने जो है एप्पल खा लिया, ठीक है, सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। ब्रेकफास्ट में आपने एप्पल खाया। अच्छा, एप्पल खाने का रीज़न क्या था? बोलो मैम टेस्टी लगता है। अरे वो तो अलग बात है, चलो टेस्ट तो एक जगह रख लो, जिस दिन अगर दो तीन दिन भूखा रख देना तो तुमको करेले की सब्जी दे दे तो भी खा लोगे। सो टेस्ट तो एक अपार्ट वाली चीज़ है, वो साइड में रखो उसको। आपने एप्पल खाने का एक्चुअल पर्पस क्या था? न्यूट्रिशन लेना है मैम, एनर्जी चाहिए, इतनी पढ़ाई करनी है, समझते नहीं हो आप कितना ज़्यादा स्ट्रेस है भाई हम पे, है ना। तो हमें न्यूट्रिशन चाहिए, यानी एप्पल क्यों लिया? क्योंकि एनर्जी चाहिए। चलो भाई ठीक है, एप्पल खाया आपने, एप्पल खा लिया। मान लो कोई, मान लो कोई नॉन वेजिटेरियन हो, कोई नॉन वेजिटेरियन हो तो उसने ब्रेकफास्ट में यूजुअली क्या खाते हैं नॉन वेजिटेरियन? अंडा खाते हैं, तो उसने एग खा लिया, ठीक है। दोनों के हिसाब से बात करूंगी मैं, जिसको जो रिलेटेबल लगे, है ना। वेजिटेरियन एप्पल से रिलेट करो, नॉन वेजिटेरियन एग से रिलेट करो, ठीक है। तो अब उसने क्या खाया? एग खाया। अब क्या पर्पस था अंडा खाने का? तो अंडा खाने का पर्पस भी मैम सेम हो गया, यानी इसको भी जो है एनर्जी चाहिए थी। क्लियर है? अब ये एप्पल आया कहाँ से? बिल्कुल बात को लिंक करके समझना, ये एप्पल आया कहाँ से? तो ये आया है, बोलोगे मैम पास वाले दुकान से लेके आए हैं। बेटा ये पूछ नहीं रही हूँ मैं कि कहाँ से लाए हो, आया कहाँ से है मतलब एप्पल का क्या होता है भाई, पेड़ होता है ना, एप्पल की ट्री होती है।
तो ये कहाँ से आया है एप्पल? एप्पल की ट्री से, ठीक है, पेड़ से आया है, यानी प्लांट वाली कहानी हो गई। अब ये एप्पल की ट्री ने एप्पल कैसे बनाया? हम तो एप्पल ले आए मार्केट से जाके, यहाँ पे एप्पल यानी एक फ्रूट कैसे बना है? तो ऑफ कोर्स यहाँ पे प्रोसेस हुई होगी, यहाँ पे जो है मैम, अ, फोटोसिंथेसिस से जो है खाना वाना बनाया होगा प्लांट ने, देन फर्टिलाइजेशन हुआ होगा, बच्चा हुआ होगा, और वो बच्चे में जो फ्रूट है वो आ गया एप्पल। तो जब प्लांट ने फोटोसिंथेसिस किया था, पहले खुद न्यूट्रिशन लिया था, तभी तो दूसरों को दे पाओगे। हमेशा एक चीज याद रखना कि पहले ना खुद इतने केपेबल बन जाओ ताकि आप दूसरों के लिए कर सको। तो यानी क्लियरली यहाँ पे एप्पल ट्री ने पहले एप्पल नहीं बना दिया था, पहले उसने खुद ने न्यूट्रिशन लिया कि भाई मैं तो खुद इतना केपेबल बनूं कि मैं दूसरों को दे सकूं कुछ। तो एप्पल ट्री ने फोटोसिंथेसिस किया। फोटोसिंथेसिस क्यों किया, इसमें भी सवाल, हर जगह सवाल पूछा करो भाई। इसने फोटोसिंथेसिस इसलिए किया क्योंकि इसको भी तो एनर्जी चाहिए थी भाई, ताकि ये जो है एप्पल पैदा कर सके और एप्पल इंसान खा सके, है कि नहीं? तो एनर्जी तो इनको भी चाहिए थी। सो विच मीन्स अगर एक्चुअल में देखा जाए तो सन से आई एनर्जी, ध्यान से सुनना है ना, सन से आई एनर्जी, कौन आई? एनर्जी। किसने ली? पेड़ ने ली। पेड़ ने क्या भेजी? एनर्जी एप्पल को दे दी कि भाई थोड़ी तू रख ले, तुमको इंसानों के पास जाना है, उनको भी एनर्जी देनी है। तो एनर्जी उसने दी एप्पल को, इस एप्पल को हमने खाया ब्रेकफास्ट में, एनर्जी मिल गई हमको। हो क्या रहा है यहाँ पे, क्या कहानी चल रही है, किसको एक्सचेंज कर रहे हैं, किसका फ्लो? बोलो एनर्जी का। मतलब पूरा खेल, इतनी जो तुम पढ़ रहे हो किताबें, ये किस पे बेस्ड है? एनर्जी पे बेस्ड है। Everything is based on energy, क्योंकि वही एनर्जी हमें मदद करती है काम करने में, एक्टिविटीज करने में अपनी लाइफ की। I hope this is very clear. So what is happening over here? Flow of energy. हाँ भाई हाँ, नॉन वेजिटेरियन कहेंगे मैम अंडे की कहानी भी कंप्लीट ही कर दो अब आप। तो ये तो थी एप्पल की कहानी। अब आते हैं अपन एग की कहानी पे, ठीक है। अब ये अंडा है भाई, अब अंडा दिया है मुर्गी ने, ठीक है, मुर्गी ने दिया अंडा। अब मुर्गी क्या हो गई? मुर्गी बेसिकली हो गई एक लिविंग ऑर्गेनिज्म या एनिमल लिख देती हूँ, ठीक है। ये बात इससे क्लियर होगी समझना, क्योंकि पिछले में हमने प्लांट की बात की है, यहाँ पे मैं एनिमल की बात करूंगी, ठीक है। मुर्गी ने दिया अंडा यानी एनिमल से आया है। अब इस एनिमल ने, इस एनिमल ने भी तो खुद एनर्जी ली होगी। ये कैसे जिंदा है बेटा, इसने अंडा कैसे दिया, कैसे अंडा दे सकता है वो जब उसमें खुद में तो थोड़ी जान हो। तो यानी इस एनिमल ने एनर्जी ली। इसने एनर्जी कैसे ली? मान लो इसने कोई ग्रास खाई होगी, है ना, इसने कोई घास खाई होगी जिससे इसको एनर्जी मिली होगी। फिर से वही कहानी आ गई, ग्रास क्या है? प्लांट है। इसने क्या किया होगा? फोटोसिंथेसिस। तो अल्टीमेटली किससे एनर्जी आई? सन से। तो चाहे बेटा तुम वेजिटेरियन हो, नॉन वेजिटेरियन हो, थैंक यू तो तुम्हें सन को ही कहना पड़ेगा, घूम फिर के। प्योर नॉन वेजिटेरियन हो, कुछ तो कहता है मैम हम प्योर नॉन वेजिटेरियन हैं, हमको कैसे डिपेंडेंट है मैम प्लांट्स पे। तो बेटा घूम फिर के जो तुम एनिमल खा भी रहे हो या कोई भी कंज्यूम कर रहे हो, तो वो भी अपनी एनर्जी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किससे लेता है? प्लांट से ही लेता है। एंड that to उनका सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होता है? Ultimately sun. So I hope यहाँ पे खेल इधर भी किसका है? एनर्जी फ्लो का है, ठीक है। तो यानी एनर्जी बह रही है। ऐसे क्या बन गई है? एक टाइप की food chain. इतने सारे एरो बना दिए, एरो बना दिए, यानी कि simply this is a type of a food chain. Exact food chain बनाएंगे, बट आई होप अभी कंसेप्ट समझ आया होगा कि इतनी बातें हम कर क्यों रहे हैं। It is all based on energy. चलिए, सो यही स्टोरी लिखी है। तीन लाइनें समझने के लिए हमें पूरा एग्जाम्पल देखना पड़ा। देखो, The interactions among various components of the environment involves flow of energy from one component of the ecosystem to the another. For instance, अब इन लोगों ने एक एग्जाम्पल दिया है। In a grassland ecosystem, all green plants are producer. अब ये कुछ कुछ वर्ड याद रखने हैं, मूवी याद मत कर लेना है। प्रोड्यूसर, मूवी का प्रोड्यूसर, यहाँ प्रोड्यूसर अलग है, ठीक है। प्रोड्यूसर और कंज्यूमर की कहानी यहाँ पे अलग है। देखो, प्रोड्यूसर हमें पता है वो जो खाना बनाए, यानी पूरे इकोसिस्टम में वो जो खाना बनाए। अब ये मत कहना कि मैम हमें खाना बनाना आता है, हम अपना खाना खुद बना लेते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन बेटा जब किचन में जाओगे खाना बनाने तो क्या बनाओगे? कोई ना कोई चीज़ तो यूज़ करोगे, कोई फ्रूट यूज़ करोगे, अ, कोई वेजिटेबल यूज़ करोगे, राइस यूज़ करोगे, वो तो यूज़ कर रहे हो। तो ये सब कहाँ से आया है ना? मानती हूँ किराने की दुकान से आया, लेकिन उनके पास कहाँ से आया? तो घूम फिर के कहानी आ जाती है फिर से किस पे? प्लांट्स पे, ठीक है। घूम फिर के प्लांट्स को नमस्कार करो भाई कि थैंक यू सो मच, आपकी वजह से हम सबको खाने को मिल रहा है। तो किसकी कहानी आ गई? ये प्रोड्यूसर की कहानी है, मूवी का प्रोड्यूसर नहीं है, याद रखना। अब ग्रासलैंड इकोसिस्टम की बात है, डिफरेंट टाइप के इकोसिस्टम हमने पढ़े हैं। ग्रासलैंड वाले में जितने भी हर्ब्स, श्रब, छोटे पेड़, बड़े पेड़, सबको किसमें डाल दिया जाता है? प्रोड्यूसर के under. These autotrophs manufacture their food by utilizing the radiant energy of the sun by the process of photosynthesis. ये वही बात है जो मैंने आपको हिंदी में बताई, बस ये बात इंग्लिश में लिखी हुई है एज एन एग्जाम्पल। सो ये जितने भी प्लांट्स हैं ये किसके अंदर आते हैं? ऑटोट्रॉफ। ऑटो वर्ड का मतलब क्या होता है? बाइक देखिए, बाइक थोड़े पहले के टाइम में ऐसे वाली बाइक होती है जिससे किक मार के स्टार्ट करते हैं ना, और एक होती है ऑटो स्टार्ट, यानी क्लिक करो और स्टार्ट हो जाएगी। तो ऑटो मतलब क्या? खुद ही हो जाना। तो ऑटोट्रॉफ कौन होते हैं? वही जो अपना खाना खुद बनाते हैं, ठीक है। प्लांट्स की बात है यहाँ पे। तो जितने भी प्लांट्स हैं खाना कैसे बनाते हैं? सन की सोलर एनर्जी को लेके फोटोसिंथेसिस करते हैं, उससे खुद का खाना बनाते हैं एंड बाकियों को भी देते हैं। So during photosynthesis producers capture solar energy and convert it into chemical energy. फिर से अगर आपको फिजिक्स का एक चैप्टर याद आए, सोर्सेज ऑफ एनर्जी है ना, इसी ईयर का है, तो उसमें क्या लिखा जाता है? एनर्जी की बात करी जाती है, है ना, एनर्जी की बात करी जाती है। और एनर्जी हम सबको पता है, it can neither be created nor be destroyed. यानी फिजिक्स में भी हम सेम बात पढ़ रहे हैं, Biology में भी, अब तुम केमिस्ट्री में जाओ तो भी यही रहेगी कि एनर्जी क्या है भाई, ना बना सकते हो ना तोड़ सकते हो। It can only change from one form to another. So for instance sun की कौन सी एनर्जी है? सोलर एनर्जी है।
तो उस एनर्जी को तुम पकड़ के कैप्चर करके, तुम यानी प्लांट्स कैप्चर करके किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, केमिकल एनर्जी में, ठीक है। और ऐसे ही इसी केमिकल एनर्जी को यूज़ करके और दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। यानी अगर हमने इन प्लांट्स को खा लिया, हमने काम किया, यानी थोड़ी देर अगर मैं यहाँ पे चलती रहूँ तो मुझे पसीने बहने लगेंगे। खैर ऐसा तो दिक्कत नहीं है, बढ़िया एसी वेसी है, चिंता मत करो, बट स्टिल मतलब पसीने बहने लगेंगे यानी क्या, हीट एनर्जी। इतना काम कर रहे हैं, चल फिर रहे हैं तो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी, तो यानी केमिकल एनर्जी किस में बदल जाएगी, हीट में। बस ये कथा चलती रहेगी, बहुत लंबी निकल जाएगी, समझ जाओ। एनर्जी का मतलब क्या है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज होती रहेगी। सो, यहाँ भी सेम बात कही गई है, बस इंग्लिश में बात करते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हो। वही तो स्टोरी है। क्या स्टोरी है भाई? During photosynthesis producers capture solar energy and convert into chemical energy. These autotrophs are eaten up by plant eaters, जिन्हें हर्बीवोर कहते हैं। अब ये तो बचपन की कहानियां हैं यार, है ना, थर्ड फोर्थ में ही पढ़ते हो। हर्बीवोर कौन? जो प्लांट को खाते हैं, plant eating. They come under primary consumer. The herbivores are subsequently eaten up by flesh eating animals. Herbivores को कौन खाता है भाई, यानी जानवर को कौन खाता है, कार्निवोर। तो ये आ जाएंगे सेकेंडरी कंज्यूमर। अच्छा, प्राइमरी सेकेंडरी कंज्यूमर ये सब क्या है, तो ये हम लास्ट सेशन में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इकोसिस्टम के अंदर, तो उस वीडियो को देख लेना ध्यान से, ठीक है। चलिए, the carnivores may be eaten up by larger carnivores, छोटे वाले को बड़ा वाला खा लेगा, मतलब ये स्टोरी जो है चलती जाएगी। सिंपल से फिर से एक एग्जाम्पल से मैं समझाती हूँ आपको। देखो एग्जाम्पल से कहानी समझना आसान है। क्या ले लेते हैं, ग्रास ले लो, ठीक है, ग्रास ले लेते हैं, फिर अपन ले लेते हैं, क्या ले सकते हैं, कोई भी एक छोटा सा इंसेक्ट ले लो, या फिर हाउस फ्लाई ले लो, चलो ठीक है, हाउस फ्लाई, मक्खी ले लो। मक्खी को किसने खाया, मक्खी को कौन खाता है यार, हाउस फ्लाई ले ली, हाउस फ्लाई को लिजर्ड ने खा लिया, ठीक है। अब ऐसे ही मैं कहानियाँ बना रही हूँ, शायद लिजर्ड को पसंद नहीं हो हाउस फ्लाई, बट ठीक है मान लेते हैं भाई, ठीक है। ग्रास है, ग्रास को हाउस फ्लाई ने खाया, हाउस फ्लाई ग्रास को कैसे खाएगी रे, ग्रास हॉपर लिख दो, चलो छोड़ो, अजीब से रिश्ते हो जाएंगे, बोलो मैम हाउस फ्लाई ग्रास खा रही है, ठीक है। ग्रास, ग्रास को ग्रास हॉपर ने खाया, ग्रास हॉपर को mainly we can say lizard ने खा लिया, लिजर्ड को जो है किसी, अम, एनिमल ने खा लिया, मान लो कैट ने खा लिया, ठीक है। अब इस कैट को, को शेर ने खा लिया, ओके, थोड़ी फनी सी Food Chain है ये, ठीक है। अब ये क्या है, ये एक टाइप की बेटा Food Chain हो गई। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ठीक है, इसी को Food Chain कहते हैं, कुछ वेट मत करो कि मूवी में क्लाइमैक्स ही आने वाला है कि मैम कुछ अलग ही है Food Chain, यही है Food Chain, एक दूसरे को बस खा रहे हैं, ओके। चलो अब इस Food Chain में बात मेरी ध्यान से सुनना। ये जो पहला वाला है, सबसे पहली पोजीशन जो लेता है यूजुअली प्लांट्स होते हैं, दीज कम अंडर प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर यानी जो फूड बनाते हैं सनलाइट की एनर्जी से, ये किसमें आते हैं बेटा? प्रोड्यूसर के अंडर आते हैं। I hope this is clear, क्योंकि पीछे प्रोड्यूसर और कंज्यूमर वर्ड आए हैं और अगर पूरे वीडियो में क्वेश्चन मार्क रहेगा तो समझ ही नहीं पाओगे। I hope it is very clear. Producer हो गया। ग्रास हॉपर क्या है? अब प्रोड्यूसर मतलब क्या, ये ग्रास बन गई, कुदरत में प्लांट बन गए, तो वो देखने के लिए तो नहीं बने हैं कि बढ़िया बैठ जाओ है ना, हाथ रख के और उन्हें देखते रहो। बनाया क्यों है? ताकि उन्हें कोई कंज्यूम कर सके। तो यानी प्रोड्यूसर को कौन करेगा? कंज्यूम करेगा कंज्यूमर। तो इनका नाम मैं क्या लिखती हूँ? कंज्यूमर। मेरी बात अच्छे से सुनना। प्रोड्यूसर के आगे वाले जितने भी हैं सब के सब कंज्यूमर। क्या बोला मैम ने? प्रोड्यूसर के आगे वाले जितने भी हैं सब के सब कंज्यूमर। अब इन कंज्यूमरों को बस कैटेगरी दे दी गई है। I hope my words are very clear. All those which are coming after producer are consumers because they are consuming them. Now these consumers have been categorized. अब सबसे पहले वाले को क्या कह दिया? जो प्रोड्यूसर को खा रहा है यानी जो हर्बीवोर होगा, that will come under primary consumer. अब बस इसमें प्राइमरी सेकेंडरी लगाते जाओ, ठीक है। ये क्या हो गया? प्राइमरी कंज्यूमर। इसको खाने वाला कौन है? तो सबके सभी कंज्यूमर। बस ये हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर, ठीक है, सेकेंडरी कंज्यूमर। इसको खाने वाला कौन? कैट हो गई, टर्शरी कंज्यूमर, ठीक है। और इसको खाने वाला कौन? आगे और आप जो है कैटेगरीज बढ़ा सकते हो। वैसे तो usually fourth fifth trophic, uh, level तक ही होता है, Trophic Level वर्ड आगे बताऊंगी, मतलब ऑलमोस्ट यहाँ तक कहानी आती है, टर्शरी से लेके आप जो है 4 डिग्री वाले तक आ सकते हो, बाकी दैट्स इट। यानी ऐसे स्टोरी चलती आएगी। तो जो वर्ड्स देखोगे इसी टाइप से देखने को मिलेंगे। क्लियर है? So the carnivores may be eaten up by larger tertiary consumers, thus beginning with the producers onward to herbivores, carnivores and next level carnivores, all organisms are interlinked in a definite sequence and evolve transfer of energy from producers onward to the last link in the chain. यानी आखिरी तक जो है चलती आ रही है कहानी, और आखिरी तक क्या ले रहे हैं ये? एनर्जी ले रहे हैं। मतलब शेर को भी क्या चाहिए? शिकार करने में मानती हूँ मजा आता होगा उसको, लेकिन चाहिए तो उसको भी एनर्जी ना, उसको थोड़ी ना मजा आ रहा है मैं किसी को मारूं भाई, उसको भी चाहिए एनर्जी, ठीक है। Because I have seen some people, कुछ लोग देखते हैं कि अगर शेर ने, अ, किसी कैट को खा लिया, किसी हिरण को खा लिया, तो लोग दुख मनाते हैं। अरे भाई हम भी तो वही कर रहे हैं, हम अगर तुम वेजिटेरियन भी हो, नॉन वेजिटेरियन हो, हम भी तो खा रहे हैं भाई, है ना। तो यानी हम कर क्यों नहीं ये सब न्यूट्रिशन के लिए। तो शेर के, शेर जो भी करता है, लायन भी जो कर रहा है, वो भी उसके न्यूट्रिशन के लिए है। I hope this point is very clear.
सो, अब आ जाती है food chain की। इतनी बातें तो कर ली, लेकिन बातें मत लिख के आना, डेफिनेशन लिख के आना। डेफिनेशन क्या कहती है? The sequential interlinking of organisms involving transfer of food energy from the producers through a series of organisms with repeated eating and being eaten is called food chain. तो food chain की डेफिनेशन क्या कहती है? सीक्वेंशियल इंटरलिंकिंग। इंटरलिंकिंग किसकी? सभी ऑर्गेनिजम्स की, जो कि किसका ट्रांसफर कर रहे हैं। मेन कहानी, मेन लड़ाई किसके पीछे है? एनर्जी के पीछे। So transfer of food energy producers से लेके आगे तक, क्या बोल दोगे? हर एक नाम मत लिखते रहना, प्राइमरी कंज्यूमर टर्शरी नहीं, सीधे लिख देना series of organisms with repeated eating and being eaten is called a food chain. तो क्लियरली इस वीडियो में भी आप देख पा रहे हो, देखो कैसे ये उड़ के आया, इसने खून चूसा इंसान का, ठीक है, इसको अपन मच्छर ले सकते हैं, ठीक है, इट्स अ मस्कीटो, और इसको जो है खा लिया किसी कैमेलियन ने। अब ये कैमेलियन घूम रहा है, अब इस कैमेलियन को भी खा लिया एक बर्ड ने, और इस बर्ड को भी खा लिया एक दूसरे ऑर्गेनिज्म ने। तो यानी ऐसे जो है food chain चलती रहती है। आई होप ये पॉइंट बिल्कुल क्लियर है। अब एक जनरलाइज, एक बहुत ही नॉर्मल सी कॉमन सी food chain ऑब्जर्व कर लेते हैं। A generalize scheme of food chain in grassland showing transfer of food energy from producers to series of organisms is given below. यानी यूजुअली आपको बुक्स में कैसा देखने को मिलता है बता देती हूँ। ऐसे food chain, यानी ऐसे एरो दिख गए, एरो बने हुए दिख गए, food chain है, समझ जाना ढंग से, ठीक है। अब देखो कितने सुंदर सा food chain है ये। यहाँ पे आपको कौन दिख रहे हैं? सन। सन की एनर्जी पड़ी, फोटोसिंथेसिस किया, खाना वाना बनाया, किसने? ग्रास ने। कौन से इकोसिस्टम की बात है ये भी याद रख लो, अभी हम ग्रासलैंड इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं। ऑलरेडी हम देख चुके हैं इकोसिस्टम बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम है, पॉन्ड इकोसिस्टम हो जाएगा, so on and so forth, desert ecosystem है, बहुत सारे हैं। यहाँ हम ग्रासलैंड की बात करें। ग्रासलैंड में क्या मिलेगी? ग्रास, तो ग्रासेस हैं। अब इन दिस केस ग्रासेस क्या बन जाते हैं हमारे प्रोड्यूसर्स। अब इनको खाने वाले हर्बीवोर्स कौन हो गए? ग्रास हॉपर हो गए। ये हो गए कंज्यूमर ऑफ फर्स्ट ऑर्डर कह लो, या फिर प्राइमरी कंज्यूमर, एक ही बात है। ग्रास हॉपर को किसने कंज्यूम किया? फ्रॉग ने। फ्रॉग क्या हो गया? सेकेंडरी कंज्यूमर या कंज्यूमर ऑफ सेकेंड ऑर्डर। ऐसे ही स्टोरी आगे बढ़ेगी। फ्रॉग को किसने खा लिया? स्नेक ने खा लिया, सांप ने खा लिया भाई, तो ये हो गए कंज्यूमर ऑफ थर्ड ऑर्डर या टर्शरी कंज्यूमर। ऐसे ही स्टोरी आगे बढ़ेगी। हॉक तक आ लो, स्नेक ने किसको खा लिया? हॉक ने खा लिया, ये आ जाता है टॉप कार्निवोर में। टॉप कार्निवोर किसे कहते हैं याद रखना, जो भी food chain में लास्ट वाला कार्निवोर आता है, ध्यान से सुनना, जिस भी food chain में जो लास्ट वाला कार्निवोर आता है that is known as the top carnivore. ऐसी भी कोई food chain हो सकती है जहां पे शायद स्नेक हो जाए टॉप कार्निवोर, या फ्रॉग तक ही चले जाए। सो स्टोरी डिफरेंट हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि कितनी आपकी food chain की लेंथ है। तो मैं थोड़ा यहाँ साइड हो जाती हूँ, क्लियरली अगर चाहो तो इस food chain का स्क्रीनशॉट लेके फिर इसे बना सकते हो। ओके, चलिए कहीं नहीं गई हूँ मैं, यही हूँ। आओ आगे, जैसे मैंने अभी एक वर्ड कहा उसी वर्ड पे आ गया पूरा टॉपिक। मैंने वर्ड कहा कितनी आपकी food chain की लेंथ हो, यानी डिफरेंट डिफरेंट इकोसिस्टम में food chain की लेंथ अलग हो सकती है। यार अब ज़रूरी नहीं है कि पिछली food chain जैसी कहानी चले कि इस ग्रास को जो है सिर्फ ग्रास हॉपर ने खाया और ग्रास हॉपर को जो है सिर्फ फ्रॉग ने खाया। पीछे याद करो जो मैंने food chain बनाई थी उसमें मैंने क्या कर दिया था, उसमें जो है ग्रास हॉपर को खा लिया था कैमेलियन ने। तो कुछ भी कहानी हो सकती है, ऐसा थोड़ी ना है कि ग्रास हॉपर कहेगा नहीं नहीं भाई मुझे तो सिर्फ फ्रॉग खाएगा, ऐसा नहीं है भाई, कोई भी किसी को खा सकता है। या फिर ये ग्रास कहेगी कि मुझे तो सिर्फ ग्रास हॉपर ही खाएगा, कोई भी खा सकता है, ऐसे गोट खा सकती है, बकरी खा सकती है, डियर खा सकता है, anyone can eat this grass, isn't it. तो यानी इससे डिसाइड होता है आगे चल के कि कैसे इंटरलिंक है कहानी, और दूसरी बात कि food chain की लेंथ कितनी है। अब कहीं पे मान लो ऐसा इकोसिस्टम है जहां पे स्नेक और हॉक है ही नहीं, क्या बोला बेटा मैंने, कहीं पे मान लो ऐसा है कि वहां स्नेक और हॉक है ही नहीं, तो ये food chain आके फ्रॉग तक रुक जाएगी कि नहीं? सही बात बताओ, स्नेक और हॉक होगा ही नहीं तो फ्रॉग को खाएगा कौन? तो यानी इतनी है food chain की लेंथ। और कहीं पे मान लो शायद स्नेक होगा लेकिन हॉक नहीं है, तो इतनी हो जाएगी food chain की लेंथ, थोड़ी और बढ़ जाएगी। So this is basically length of food chain depend करता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम पे। क्रिस्टल क्लियर? तो इस बात को जरा अपन पढ़ लेते हैं। In ecosystems different food chains may have 2, 3, 4 और maximum 5 trophic levels. Such food chains in different ecosystems are depicted. Accordingly, a food chain में एंड एट हो सकता है हर्बीवोर पे ही रुक जाए, बिल्कुल पॉसिबल है अगर इकोसिस्टम में बेटा कार्निवोर होगा ही नहीं, अगर इकोसिस्टम में आगे कार्निवोर होगा ही नहीं तो food chain प्राइमरी कंज्यूमर यानी हर्बीवोर तक रुक जाएगी, किसी में जो है प्राइमरी कार्निवोर तक रुक जाएगी, सेकेंडरी कार्निवोर, टर्शरी कार्निवोर, यहाँ पे आके फूड की चेन खत्म हो सकती है। सो अगेन ये किस पे डिपेंड करता है, इट सोनली डिपेंड्स कि किस टाइप का इकोसिस्टम है एंड वहां पे कौन से कौन से ऑर्गेनिजम्स अवेलेबल हैं। I hope this point is clear. Length of food chain सिर्फ एक कॉन्सेप्ट समझने की बात थी जो कि मैं मानती हूँ समझ गए होंगे। तो इसका एक एग्जाम्पल देख लो, डायग्राम से सबसे बेस्ट समझ सकते हो।
अब मुझे सिर्फ काउंट करके स्टेप बताना है आपको, बहुत ही सिंपल सा काम है एंड इवन क्वेश्चंस में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। आपको कोई एक इमेज दे देंगे एंड पूछेंगे बताओ ये food chain की लेंथ कितनी है, तो स्केल लेके सेंटीमीटर से मत नापना कि food chain की लेंथ नापने निकले हैं, you just have to count कितने स्टेप हैं। जैसे सबसे पहले ध्यान होना चाहिए आपको फर्स्ट वाले पे। फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे फर्स्ट ए वाले में दिया गया है प्लांट्स और इन प्लांट्स को खाने वाले एलिफेंट, यानी ये बताता है कि कोई एक, एक ऐसा इकोसिस्टम है, एका नहीं, ऐसा इकोसिस्टम है जहां पे सिर्फ प्लांट्स हैं और सिर्फ उनको खाने वाले एलिफेंट और कोई नहीं है जो इन्हें कंज्यूम करेगा। तो जरा स्टेप काउंट करो, प्लांट हो गए नंबर वन स्टेप, एलिफेंट हो गए नंबर टू स्टेप। तो इसे मैं कह सकती हूँ this is a two step food chain in a forest. So length of food chain आए तो आई होप काउंट कर सकते हो। और अभी आपके लिए एक होमवर्क आने वाला है, तो बिल्कुल अपने कमेंट सेक्शन में तैयार हो जाओ, चैट वगैरह छोड़ दो, सिर्फ कमेंट सेक्शन में आओ और जल्दी से बताना कि ये जो सेकंड वाला है, ये भी मैं बताऊंगी, थर्ड वाला बताओगे, ठीक है। इसमें कितनी स्टेप है? ग्रास है, ग्रास को डियर खा रहा है, डियर को टाइगर खा रहा है। ये हो गई थर्ड स्टेप food chain. मुझे इस वाली food chain की, इस वाली food chain की लेंथ बताओ, दिस इज योर होमवर्क। कैसे कमेंट करके बताना है? कमेंट वाले सेक्शन में सिर्फ आपको एच डब्ल्यू टाइप करके डैश, डैश लगाना है। तो जब मैं कमेंट चेक करूंगी मुझे समझ आएगा कि होमवर्क का आंसर दिया है। होमवर्क लिखना है एंड इसे ऑब्जर्व करके बताओ। मैं क्लियरली फिर से एक बार बना देती हूँ, है ना, अच्छे से थोड़ा इसको हाईलाइट करता हुआ बना दे रही हूँ। ये वाली food chain की लेंथ आपको मुझे बतानी है। मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ। ग्रास है, ग्रास को खा रहा है ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को खा रहा है फ्रॉग, फ्रॉग को खा रहा है स्नेक और स्नेक को खा लिया फाइनली ईगल ने। तो ये कितने स्टेप की food chain है? क्लियर है बिल्कुल? चलो उम्मीद करती हूँ जल्दी से आंसर दे दिया होगा। ये ग्रास है, ये दूसरे वाला रैबिट है, तीसरा वाइल्ड कैट, टाइगर, अलग अलग स्टेप की फूड चेन्स हैं और उम्मीद करती हूँ आगे सब समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए। सो, इसी वे से ये पैटर्न चलता है, producer, herbivore, carnivore, secondary carnivore and tertiary carnivore. Same story है, बस आगे वही बातें जो हैं कहीं ना कहीं आगे पीछे रिपीट होती हैं। चलिए now let's come to a very important topic that is characteristics of food chain. Characteristics word का मतलब होता है कि यार food chain होती कैसी है, यानी इसके बारे में अगर हम कुछ टर्मिनोलॉजीज पढ़ें कि अगर अपन कहें किसी गर्ल के बारे में बताना है, है ना, किसी गर्ल के बारे में बताना है तो यूजुअली एक गर्ल का डिस्क्रिप्शन आप कैसे दोगे यार? गर्ल जो है उसके हेयर लॉन्ग, यूजुअल डिस्क्रिप्शन है, है ना, यूजुअल डिस्क्रिप्शन है उसके हेयर लॉन्ग हो गए, वॉइस थोड़ी स्वीट होगी, है ना। ये कह सकते हैं, है कि नहीं, कह सकते हैं कि हेयर लॉन्ग होंगे गर्ल के, वॉइस थोड़ी स्वीट होगी, है ना, बॉडी का एक पोस्चर अलग होगा, तो हम कह सकते हैं कि ऐसी होगी एक गर्ल, ठीक है। बॉय कैसा होगा ऐसे हम बता सकते हैं। वैसे ही बोलो मैम कहना क्या चाहते हो कि अगर food chain कैसी होनी चाहिए या कैसी होती है, उसके कुछ फीचर्स हैं। Point number one, a food chain involves a nutritive interaction between the living organisms of an ecosystem. Nutritive interaction मतलब क्या? यहाँ पे सभी काम किस चीज़ के लिए हो रहा है? न्यूट्रिशन के लिए। यानी ये जो एक दूसरे को खा रहे हैं, क्यों खा रहे हैं, क्यों कंज्यूम, कंज्यूम कर रहे हैं? Because of nutrition. Because nutrition ultimately क्या प्रोवाइड करता है? एनर्जी। और एनर्जी क्यों चाहिए? एक और लिंक जोड़ लो, energy provide us the capacity to do work. तो यानी वर्क करने के लिए, वर्क करने के लिए हमें क्या चाहिए? एनर्जी। तो समझ आ रहा है food chain का रिलेशन कैसे है इन सबसे? It involves a nutritive interaction between living organisms. Next, in a food chain there occurs repeated eating. That is, each group eats the other group and subsequently is eaten by some other groups of organism. Repeated eating यानी क्या? ईटिंग तो खाना होता है मैम, इतना समझते हैं। रिपीटेड ईटिंग का मतलब क्या है कि मान लो एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है, उसको दूसरे ग्रुप ने खाया। मान लो ये जैसे ग्रास है, ग्रास को ग्रास हॉपर के ग्रुप ने खा लिया। अब ग्रास हॉपर ऐसे थोड़ी ना बढ़िया खुला घूमेगा, उसको भी कोई खाने वाला है रिपीटेडली, उसको कौन खाएगा? फ्रॉग। अब फ्रॉग भी खुला नहीं घूमेगा, आ गया स्नेक। अब स्नेक को खाने वाला हॉक, और हॉक भी बेचारा कभी ना कभी तो मरेगा। देखो सभी को, कोई राजा हो, शेर हो, कितना भी सक्सेसफुल हो, मरना तो सभी को ही है एक दिन। तो हॉक का भी यही हाल है। ऑल्दो उसने स्नेक को तो खा लिया, बट देन अल्टीमेटली कभी ना कभी वो मरेगा। वो मर जाएगा तो उसकी बॉडी पे कौन एक्ट करेंगे? डीकम्पोजर्स। डीकम्पोजर्स हो जाएंगे बैक्टीरिया एंड फंगस। तो यानी कहानी चलती रहेगी, ईटिंग रिपीटेडली होती है। सो आई होप ये पॉइंट क्लियर है। Coming to the next point, a food chain is always straight and proceeds in a progressive straight line. इस बात को अच्छे से याद रखना, a food chain is always straight. अगर कैरेक्टरिस्टिक्स में आए, ऑब्जेक्टिव में ऐसा, या ट्रू एंड फॉल्स में कि इस food chain ऑलवेज स्ट्रेट, तो उसको बिल्कुल टिक करना। देखो कभी भी ऑलवेज वर्ड यूज करने में सोचा करो, एंड यहाँ पे ऑलवेज दिया है मतलब इसका इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है, हमेशा स्ट्रेट रहती है। अब स्ट्रेट रहने का मतलब क्या है, देखो जैसे मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ, इस वाली food chain को ऑब्जर्व करो, ऐसा नहीं है, ध्यान से सुनना, ऐसा नहीं है कि इस, ये प्लांट है, ये एलिफेंट है, एलिफेंट ने प्लांट को खाया, ये है एक स्ट्रेट food chain. ऐसा नहीं होगा कि ये जो प्लांट है वो एलिफेंट को खा ले। बोलोगे मैम कितनी अजीब सी बात लग रही है, वही तो है ही अजीब। तभी कहा जाता है कि food chain कैसी है, ऑलवेज, ये वर्ड ऑलवेज लगा दिया यानी इसका इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है। Food chain क्या होती है, ऑलवेज स्ट्रेट। अच्छा, स्ट्रेट का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे ऐसे कर्व बना दिया एरो में तो स्ट्रेट नहीं है। स्ट्रेट का मतलब ये है कि अगर ग्रास डियर से, यानी डियर ने ग्रास को कंज्यूम किया तो ऐसा नहीं है कि ग्रास डियर को खा जाएगी, या फिर अगर डियर को शेर ने खा लिया तो ये food chain उल्टी नहीं हो जाएगी कि शेर, अ, जो है शेर, डियर ने शेर को नहीं खा लिया, शेर ने डियर को खा लिया तो डियर शेर को खा लेगा। बोलोगे मैम घूम गई कहानी, मतलब कहने का समझ गए कि ये चीज़ रिवर्स नहीं हो सकती, स्ट्रेट चलेगी। ठीक है भाई, शेर डियर शेर डियर मत करना, ठीक है। चलो आ जाओ, jokes apart, but I think always straight का मतलब समझ गए। Third point, in a food chain, there is unidirectional flow of energy from sun to producers and subsequently to series of different types of consumers. Unidirection का मतलब क्या होता है? यूनी वर्ड का मतलब होता है one. So unidirectional flow of energy मतलब क्या कि एनर्जी का फ्लो जो है एक ही डायरेक्शन में होगा, सिर्फ वन डायरेक्शन में। सो, ये बात काफी ऑब्वियस बैठती है क्योंकि अगर हम कह रहे हैं कि food chain स्ट्रेट है तो मतलब प्लांट को एलिफेंट ने ही कंज्यूम किया तो प्लांट से जो एनर्जी है वो एलिफेंट में ही जाएगी, यहाँ से उल्टी होके नहीं आएगी। तो ये दोनों पॉइंट्स आपस में कोरिलेटेड हैं एंड पॉइंट को याद रखना है कैसी होती है food chain में unidirectional flow of energy. Coming to the next point, usually there are 3 or 4 trophic levels in the food chain. In a few food chains there may be maximum 5 trophic level, बहुत ज़्यादा trophic level नहीं होते हैं। इसके रीज़न है, आगे जाके हम देखेंगे कि ऐसा क्यों है इतने ज़्यादा trophic level नहीं होते। एंड वर्ड trophic level क्या है इसको भी मैं आगे समझाऊंगी, तीसरे टॉपिक में आएगा, अभी इसको थोड़ा होल्ड पे रखूँ, ठीक है। Some organisms are omnivorous, these occupy different trophic positions in different food chains. अच्छा, अब ओमनिवोरस मतलब क्या होते हैं? वो ऑर्गेनिजम्स जो प्लांट्स भी कंज्यूम करें और एनिमल्स को भी कंज्यूम करें, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं ओमनिवोरस। बोलो मैम बचपन से इतना तो पढ़ा ही था। अब ये पॉइंट कहता है these occupy different trophic positions in different food chains. तो कहने का मतलब ये है कभी हो सकता है ये वाला जो ऑर्गेनिज्म है प्लांट को खाए तो वो अलग जगह पे आएगा food chain में, और कभी मान लो इस ऑर्गेनिज्म का मन किया कि वो एनिमल को खाए तो वो डिफरेंट जगह, तो यानी कि डिफरेंट डिफरेंट इकोसिस्टम में ये लोग अलग-अलग trophic level ले सकते हैं। कौन? ओमनिवोर्स, क्योंकि डिपेंड करता है, क्या डिपेंड करता है कि आज जो है जो नॉन वेज नॉन वेजिटेरियन होते हैं कहीं ना कहीं वेज तो खाते ही हैं, तो अभी रोज दाल, अ, दाल रोटी खा रहे हैं, सब्जी खा रहे हैं, किसी दिन मन किया, किसी दिन मन किया नॉन वेज खा लिया, तो यानी ऐसे ही ओमनिवोर्स की कहानी है।
किसी जगह पे ये वेज खा रहे हैं यानी प्लांट्स कंज्यूम कर रहे हैं, किसी जगह पे ये एनिमल्स कंज्यूम कर रहे हैं। तो this is the reason due to which कि अलग-अलग पोजीशन वो ले सकते हैं Food Chain में, ठीक है। किसी जगह पे हो सकता है ये प्राइमरी कंज्यूमर हो तो किसी जगह पे टर्शियरी कंज्यूमर हो। Crystal clear? Okay, next point, at each transfer generally 80 to 90% of energy is lost as heat in accordance with second law of thermodynamics. ये बहुत इंपॉर्टेंट कहानी चलेगी जब एनर्जी फ्लो में पढ़ाऊंगी, क्योंकि पूरी खेल है एनर्जी के ऊपर। तो बेटा जो आज तुम फ्रूट्स खा रहे हो, वेजिटेबल्स खा रहे हो, कितनी एनर्जी आपको मिल रही है, आप तक आने में कितनी बची, घूम घूम के आई है जो एनर्जी, आप तक एनर्जी कितनी बची, तो यानी कितना मान लो 80 टू 90% तो लॉस हो गया। 80 टू 90% हीट के तौर पे लॉस होता है सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के अकॉर्डेंस में। तो आगे जब हम आएंगे इतनी चीज याद रखो, बस इसको अभी नाम के लिए याद रखो कि ऐसा कुछ दिखेगा। एनर्जी फ्लो में हम आगे पढ़ेंगे 10% लॉ, यानी ये जो फ्लो ऑफ एनर्जी है एक 10% का लॉ फॉलो करती है, जो कि काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसको अपन आगे कवर करेंगे। ओके, ये क्या थे, सबसे मेन फोकस होना था किस पे, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Food Chain पे। Next let's come to more example of food chain. Quickly काफी जल्दी से हम एग्जांपल्स को कवर कर लेते हैं ताकि आपके जो है अगर कुछ डाउट बचे हों तो कंसेप्ट्स और क्लियर हो जाएं। In the food chain that we had discussed above, there are three organisms involved, grass, deer and lion. So it is said to be a food chain having three step, या फिर अच्छा थ्री स्टेप भी कह सकते हो या फिर थ्री लिंक भी कह सकते हो। The same grassland has many other food chains operating in it which can have different number of steps. तो कहा यह गया है, अभी आपने पीछे एक स्टेप देखी थी, अब ग्रासलैंड के अंदर लिमिटेड नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म तो है नहीं, बाकी ऑर्गेनिज्म भी है, मतलब अलग-अलग जगह अलग-अलग टाइप की फूड चेन्स ऑपरेट कर रही होंगी। Let us take the example of a grassland of food chain having 4 steps. In a grassland ecosystem, grass is eaten by insect, insect are eaten by frog and frog is eaten by bird. This is a grassland, grassland food chain involving 4 steps which can be represented as follows. तो ये 4 स्टेप को अगेन हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। पहला देखो क्या है, ग्रास है जो कि प्रोड्यूसर आता है, इसको किसने खाया, किसी इंसेक्ट ने। जैसे आप एग्जांपल ले लेना ग्रास हॉपर ने, जो कि एक हर्बीवोर है, तो ये किसमें आएगा, प्राइमरी कंज्यूमर में। इसको किसने खा लिया, थर्ड स्टेप में आता है फ्रॉग। थर्ड स्टेप में क्या आता है, फ्रॉग जो हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर, ये है कार्निवोर। एंड नेक्स्ट आ जाएगा हमारा टॉप कार्निवोर इस वाली चेन का, क्योंकि इस वाली चेन में आखिरी में कौन है, बर्ड है हमारी ईगल। तो ये हो जाएगी 4 स्टेप Food Chain, पहली बात तो ये। एंड दूसरी बात क्या, इसमें टॉप कार्निवोर क्या है हमारा ईगल, क्योंकि खत्म यहीं पे हो रही है हमारी Food Chain. तो ऐसे जितने भी एग्जाम्पल आए क्वेश्चन में आप लिख के आ सकते हैं या फिर मार्क कर सकते हैं।
Alright, another four step food chain, plants, worms, birds, cat. So we will now discuss food chain operating in an aquatic, aquatic ecosystem. Grassland की तो काफी बात कर ली, क्विकली से एक्वेटिक की भी बात कर लेते हैं। एक्वेटिक में देखो, जैसे मान लो एल्गी है, फाइटोप्लैंक्टन, ठीक है, इधर पे ये प्रोड्यूसर है, इनको किसने खाया? प्रोटोजोआ ने खाया, हर्बीवोर हो गए ये। प्रोटोजोआ को किसने खाया? छोटी वाली फिशेस ने खा लिया। छोटी वाली फिशेस को क्या किसने खा लिया? बड़ी फिश ने। सो इधर पे टॉप कार्निवोर या लार्ज कार्निवोर कौन है? Big fish. एंड अगेन ये भी कितनी स्टेप है? 1 2 3 4, 4 स्टेप की food chain. Aquatic food chain हो गई। अब जो है आप एक एग्जांपल ले सकते हो ग्रास, डियर और लायन का। ऐसे ही बहुत सारी X Y Z food chain है। देखो भाई, इसी टाइप की फॉरेस्ट food chain है, ग्रासलैंड food chain है। इसे मैंने इसलिए रखी है ताकि आपको जिस जिसको भी नोट डाउन करनी हो वो कर सकता है। बट उम्मीद करती हूँ food chain बिल्कुल क्लियर होगा। ये इतनी बार क्यों क्लियर करवा रही हूँ? क्योंकि बेटा इसी के जस्ट बाद आने वाला है Food Web. तो Food Web समझने के लिए food chain समझना काफी जरूरी है। ओके, चलिए let's talk about competition window. अब यूजुअली काफ़ी सारी चीज़ें तो एनसीईआरटी बेस्ड रहती है, लेकिन जहां मुझे लगता है कि अलग से ओलंपियाड के हिसाब से, कॉम्पिटिटिव के हिसाब से मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रखूं, तो वो मैंने अलग से मेंशन कर दी है। एंड काफ़ी सिंपल है ये। इसमें हम देखेंगे दो टाइप की food chain, यानी इतनी देर से जब अपन food chain पढ़ रहे हैं सब वही है, बस हमने उनको नाम दे दिया है, उनको कैटेगरी दे दी है। So two types of food chains are found depending upon the first trophic level. Number 1 grazing food chain, number 2 detritus food chain. यानी पहले trophic level पे डिपेंड करता है कि कौन सी food chain है। अगेन trophic level को होल्ड पे रखो, आगे डिस्कस करेंगे। ग्रेजिंग food chain क्या होती है? ग्रेजिंग food chain यानी इतनी देर से जो अपन कॉमन वाली food chain देख रहे हैं ना, जिसमें पहला प्रोड्यूसर कौन है? ग्रास है, प्लांट्स हैं, यानी वो जो सन की एनर्जी से फूड बना रहे हैं, अगर पहले वो आते हैं तो ये ग्रेजिंग food chain है। सो मैक्सिमम अभी पीछे अपन ने जितने एग्जाम्पल दिए they all come under grazing food chain. So quickly से रीड कर लेते हैं। These are directly dependent upon solar radiation as the primary source of energy. Green plants form the first trophic level of the food chain. तो ग्रेजिंग food chain में अगर सवाल आ जाए कि सबसे पहला लेवल सबसे नीचे कौन होता है, तो आपको क्लियरली बताना है ग्रीन प्लांट्स होते हैं, यानी वो जो सनलाइट की एनर्जी को यूज करके फूड बनाते हैं वो आते हैं ग्रेजिंग food chain के अंदर। वो होगी पूरी की पूरी grazing food chain. They synthesize their food by the process of photosynthesis. Herbivores और primary consumers feed upon the producers and form the second trophic level. Herbivores are eaten by carnivores of different categories. These are longer food chain. यानी छोटी food chain हो, बड़ी food chain हो। Grazing food chain कौन? जिसमें पहले आए ग्रीन प्लांट्स, यानी यहाँ पे ग्रीन प्लांट्स हैं, अब इनको खाने वाले कोई भी आ जाए, मेरी बात को अच्छे से सुनना बेटा, ऊपर बस ग्रीन प्लांट आने चाहिए प्रोड्यूसर्स में, उसके बाद इनको चाहे डियर खाए, इनको चाहे कोई इंसेक्ट खाए, है ना, इनको चाहे कोई भी खाए, है ना, यहाँ पे अपन लिख देते हैं इनको चाहे कोई भी खाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस पहले कौन आना चाहिए, पहले आने चाहिए ग्रीन प्लांट्स। तो ग्रीन प्लांट्स आ गए, यानी वो क्या है, जो यानी फोटोसिंथेसिस से फूड बनाए, जो कि होते हैं ग्रीन प्लांट्स। तो clearly that will constitute the grazing food chain. ये हो गई नंबर वन। अब आते हैं नंबर टू food chain पे, जिसका नाम है डेट्राइटस food chain. ये पिछली वाली से अलग इसलिए है क्योंकि इसमें ग्रीन प्लांट्स की जगह कोई और ले लेता है। Primary energy source of detritus food chain is dead organic matter, जिसे कहते हैं detritus. I hope detritus word का मतलब पता होगा। वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे प्लांट्स एंड एनिमल्स जो मर जाते हैं, अब मर जाते हैं तो उनका जो ऑर्गेनिक मैटर हो जाता है वो डेड हो जाता है, तो उसी डेड ऑर्गेनिक मैटर से न्यूट्रिशन लिया जाए, यानी न्यूट्रिशन का सोर्स एक्ट करते हैं, that type of food chain is detritus food chain. Main source of dead organic matter are fallen leaves या डेड एनिमल बॉडीज, यानी जितने भी लोग मर जाते हैं या फिर आप प्लांट्स वगैरह पेड़ों में देखते हो कि जो पत्तियां झड़ जाती हैं, वो मेन सोर्स होते हैं किसके, डेट्राइटस food chain के। प्राइमरी कंज्यूमर्स आर डेट्राइटिवोर्स, यानी detritus eating. These include protozoa, bacteria, fungus. यानी डेट्राइटस को खाने वाला कौन, प्राइमरी कंज्यूमर। वो कौन कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, उनका नाम होता है डेट्रीवोर्स। और ये डेट्रीवोर्स मेनली कौन होते हैं, बैक्टीरिया और फंगस, जो कि डेड ऑर्गेनिक मैटर पे एक्ट करते हैं। The detrivores are eaten by secondary consumer, which include insect के लार्वे, छोटे-छोटे इंसेक्ट इनको खाते हैं। They are shorter than grazing food chains. इस चीज को हमेशा याद रखना। Detritus food chain grazing food chain से छोटी है ऑफ कोर्स, क्योंकि यार इनका एनर्जी सोर्स एक तो बिल्कुल ही अतरंगी है और उसको कंज्यूम करने वाले भी पॉपुलर, मतलब कह सकते हैं कि ज़्यादा वेराइटी नहीं है, इसलिए ये food chain ज़्यादा लंबी नहीं होती है। I hope grazing and detritus food chain में डिफरेंस बिल्कुल क्लियर होगा। इस टाइप की होती है डेट्राइटस food chain, बस इमेज से देख के समझ लो अच्छे से। डेड लीव्स हैं, यानी जो आप पेड़ पौधे देखते हो डेड लीव्स हैं, नहीं तो आज तक तो कितनी पहाड़ बन चुके होते, लेकिन कहीं ना कहीं इनकी अलग food chain चल रही है, ये भी कंज्यूम किए जा रहे हैं। तो डेड लीव्स हैं, किसने खा लिया, वुड लाउस ने खा लिया इसको, और इसको किसने खा लिया, ब्लैक बर्ड ने खा लिया। तो इस टाइप की चलती है detritus food chain. Okay, now यहाँ खत्म होता है food chain एंड शुरुआत होती है उसी से लिंक्ड टॉपिक जिसका नाम है Food Web. अब food chain थोड़ी थोड़ी Food Web जैसी ही है। Food Web, वेब का मतलब क्या होता है पता है? स्पाइडर का वेब होता है। वेब यानी क्या, इसको अगर सिंपल वर्ड्स में लिखे तो मकड़ी का जाला, जाल यानी क्या, एक नेटवर्क। सिंपल लैंग्वेज में अगर कहें एक नेटवर्क, नेटवर्क मतलब क्या, चीजें एक दूसरे से कहीं ना कहीं जुड़ी हुई हैं। तो जब वेरियस फूड चेन्स, बिल्कुल अच्छे से सुनना, जब वेरियस फूड चेन्स एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होती हैं उन्हें ही कहा जाता है food web. The various food chains operating within an ecosystem or the biosphere cannot function in isolation. ये बिल्कुल सही बात है, ये तो वही बात हो गई, अरे ये तो वही बात हो गई कि यहाँ पे ग्रास है, इस ग्रास ने कहा कि मुझे, कि मतलब मुझे कोई और नहीं खाएगा, सिर्फ और सिर्फ ग्रास हॉपर खाएगा। ऐसा तो हो ही नहीं सकता। बताओ ना, पॉसिबल बात है कि आप प्रैक्टिकल लाइफ में देख रहे हो ग्रास सिर्फ जो है उसको सिर्फ ग्रास हॉपर खा सकता है, हो ही नहीं सकता। तो प्रैक्टिकल लाइफ में ये पॉसिबल है ही नहीं। आइसोलेशन में अलग से फंक्शनिंग नहीं हो सकती है। कहीं ना कहीं इस ग्रास को जो है ग्रास हॉपर भी खाएगा, चूहा भी खाएगा, रैबिट सब खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस केस में अकेली food chain काम नहीं करती है, इस केस में एक नेटवर्क बन जाता है जिसका नाम है Food Web. तो देखो यहाँ पे कैसे एक नेटवर्क बन रहा है, है ना। तो कैसे देखो ना, ऐसे नेटवर्क बना हुआ है। अपन food chain में क्या कर रहे थे, एक सीधी सीधी लाइन बना रहे थे, लेकिन यहाँ देखो, यहाँ ग्रास को रैबिट भी खा रहा है, माउस भी खा रहा है, ग्रास हॉपर भी खा रहा है। अब ग्रास हॉपर को अकेला फ्रॉग थोड़ी ना खाएगा, ग्रास हॉपर कहता है नहीं नहीं, मैं जो है सिर्फ फ्रॉग के पास जाऊंगा, मैं बर्ड से नहीं खाऊंगा भाई, बर्ड मुझे नहीं खा सकती। ऐसा नहीं होता ना यार भाई, ग्रास हॉपर को फ्रॉग भी खाएगा, बर्ड भी खाएगी, अब इस फ्रॉग को आउल भी खाएगा, स्नेक भी खाएगा। तो यानी आप आइसोलेशन में वर्क नहीं कर सकते हो। Food chain बस एक कॉन्सेप्ट है समझने के लिए, हमेशा थ्योरी से बाहर प्रैक्टिकल पे आना ही पड़ता है। यार अभी साइंस पढ़ रहे हो फिर भी आपको लैब में जाके प्रैक्टिकल तो करना ही पड़ता है, तो थोड़ा डिफरेंस समझ आता है कि जब थ्योरी पढ़ते हो और जब प्रैक्टिकल करते हो, मैम बहुत फर्क है, है ना, प्रैक्टिकल समझना पड़ता है अच्छे से। तो वैसे भी Food Web में यही कहानी है कि डिफरेंट डिफरेंट फूड चेन्स आपस में कहीं ना कहीं इंटरलिंक होती ही हैं। Many of these food chains are interconnected by organisms which are a part of more than one food chain. यानी हर ऑर्गेनिज्म कहीं ना कहीं एक food chain से ज्यादा का पार्ट हो सकता है। तो एग्जाम्पल आपके सामने है भाई, इस फ्रॉग को आउल भी खा रहा है, स्नेक भी खा रहा है, तो ये इस वाली food chain का भी पार्ट हो गया, इस वाली food chain का भी पार्ट हो गया। आई कि नहीं बात समझ? Thus, various food chains form a network with interconnection and linkages called a food web. तो ये है Food Web की एक बेहतरीन सी डेफिनेशन जो मैं चाहूंगी नोट करो। फिर से पढ़ लेते हैं डेफिनेशन को। Various food chains form a network with interconnections and linkages called food web. Clear है? चलिए, More precisely, food web is a network of food chain which become interconnected at various trophic levels so as to form a number of feeding connection among different organisms of a biotic community. In a food web, one organism may occupy more than one position. अगर सवाल आता है ट्रू एंड फॉल्स करके कि क्या एक Food Web में, सवाल सुनिएगा, क्या एक Food Web में एक ऑर्गेनिज्म एक से ज्यादा पोजीशन ले सकता है, तो आपका जवाब होगा जी हाँ, यस। ऐसा करना जवाब है ना, ऐसा ही होगा, हो सकता है ना। क्यों? क्योंकि जरूरी नहीं है एक ऑर्गेनिज्म को सिर्फ जो है, सिर्फ जो है दूसरा एक ही ऑर्गेनिज्म खाए। अरे वही बात पीछे देख ली, ग्रास को अलग-अलग लोग खा सकते हैं मैम, इतना समझ गए हम। चलिए, An organism can obtain its food from different sources and in turn may be eaten up by different types of organism. For example, a mouse may be consumed by a snake or a hawk. Similarly, a grasshopper may be consumed by a lizard or a hawk. और ये तो दो-दो नाम बोले हैं, अभी तो सिर्फ आपको आसान रखने के लिए दो नाम बोले हैं, और भी इतनी वेराइटी है जो कंज्यूम कर सकती है, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो नहीं तो नेचर में मतलब मैम समझ गए हम क्या होता है, Food Web काम करता है। So this food web have five interconnected food chain. जैसे देखो यहाँ पे क्लियरली देखो, ये प्लांट है, ये प्लांट है, ये प्लांट है, ये प्लांट है, ये प्लांट है। अब इस प्लांट को, ये प्लांट पाँच Food Chain में है, ये अकेला प्लांट, इसको ग्रास हॉपर भी खा रहा है, इसको ग्रास हॉपर भी खा रहा है, रैबिट खा रहा है, माउस खा रहा है, माउस खा रहा है। अब ये ग्रास हॉपर देखो दो Food Chain का पार्ट है, इसको हॉक भी खा रहा है, इसको लिजर्ड भी खा रही है। आई कि नहीं बात समझ? अब ये हॉक देखो, एक दो तीन चार पांच, पांचों Food Chain में है, पांचों Food Chain में ये as a top carnivore act कर रहा है। माउस देखो, माउस भी दो Food Chain में है, एक जगह माउस को हॉक खा रहा है, एक जगह स्नेक खा रहा है। तो यानी कहानी समझ आ गई है ना, यानी कहानी क्या समझ आई कि Food Chain वाली कहानी जो है सिर्फ समझने के लिए थी, मेनली जो वर्क करता है that is basically a food web, यानी नेटवर्क में चीजें काम करती हैं। क्लियर? कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं, जैसे Food Chain के पढ़े थे। देखो एक बार Food Chain समझ गए ना, आगे की कहानी कितनी इजी है। अब Food Web के कैरेक्टरिस्टिक क्या होंगे, काफी मिलते जुलते हैं। अनलाइक फूड चेन्स, मतलब पहला वाला मिलता जुलता नहीं है, अनलाइक ही कह दिया, यानी unlike food chain food webs are never straight, ये बात मेरी याद रखना। Food Chain जैसे स्ट्रेट होते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि Food Web स्ट्रेट हो। Instead each food web is formed by interlinking of food chain. एक से दूसरी Food Chain को जोड़ के बनता है Food Web. तो बेटा स्ट्रेट की बात आए तो Food Chain कहना, जो स्ट्रेट नहीं है वो Food Web है। A food web provides alternative pathways of food availability, बिल्कुल सही बात है, यानी एक खाना नहीं मिला तो दूसरा खा सकते हैं, दूसरा नहीं मिला तो तीसरा खा सकते हैं, यानी ऑल्टरनेटिव सोर्सेज आपको मिल सकते हैं अवेलेबिलिटी के। नेक्स्ट फॉर एग्जाम्पल बता रहे हैं इसी बात का, if a particular species of producer is destroyed by a disease in the ecosystem, the herbivores of that area can feed on other species of producers. क्या कहानी कही गई है कि अगर मान लो कोई एक ऐसी प्रॉब्लम आई कि या फिर मान लो वहाँ पे कोई एक मॉल बनना है, है कि नहीं, कोई फील्ड है वहाँ पे एक मॉल बनना है, तो वहाँ की जितनी ग्रास है ना उतनी हटा दी थी। अब वहाँ की अकेली ग्रास नहीं हटी है, उस पर डिपेंडेंट ऑर्गेनिज्म पे भी प्रॉब्लम आएगी, लेकिन दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि वही ऑर्गेनिज्म कोई दूसरा प्लांट भी तो जाके खा सकते हैं। तो यानी Food Web जो है ये बेहतरीन है क्योंकि ये एक ऑल्टरनेटिव वे देता है। यानी अगर घर में खाने को खाना नहीं है लेकिन हम कह सकते हैं थोड़ा नमकीन रखा है, थोड़ा ब्रेड रखी है, बिस्किट रखा है, तब तक ले वही खा लेते हैं। यानी ऑल्टरनेटिव पाथवेज अवेलेबल रहते हैं एक Food Web में। Similarly, secondary consumers may feed on rats or mice in the event of decrease in the population of rabbit in that area on which they commonly feed. ये प्लांट की बात थी। अगर एनिमल्स में भी ऐसी प्रॉब्लम हो तो कहानी आसान है, ठीक है भाई। Point number 3, greater alternatives available in a food web make the ecosystem more stable. बहुत अच्छी बात है। देखो जितने ज़्यादा ऑल्टरनेटिव उतनी ज़्यादा बेहतर कहानी। क्यों? क्योंकि मान लो 1 2 3 4 5 6 7, क्या बना रही हूँ बता रही हूँ। मान लो ये 7 टाइप के प्रोड्यूसर्स हैं, ठीक है, 7 टाइप के क्या है, प्रोड्यूसर है, खाना बनाते हैं। इनमें से एक गायब हो गया, एक जगह मॉल बन रहा था तो वो वाले प्रोड्यूसर गायब हो गए, एक में बहुत भयंकर डिजीज हो गया तो सारे खराब हो गए, एक में पतझड़ हो गया सारी पत्तियाँ गिर गई। फिर भी, फिर भी कहीं ना कहीं 2 3 5 7 तो बचते ही हैं एज ऑल्टरनेटिव सोर्सेज। तो ये ऑल्टरनेटिव सोर्सेज रहते हैं तो आगे वाले जो कंज्यूमर हैं उन पे इफेक्ट थोड़ा कम पड़ता है और ये बात इकोसिस्टम को स्टेबल बनाती है। मेरी बात समझे कि नहीं? क्योंकि अगर सिर्फ वन पे ही डिपेंडेंट रहते, एक ही ग्रास पे, और यही खत्म हो जाती तो आगे की पूरी चेन पे इफेक्ट पड़ता है। समझ रहे हो बात को नहीं? तो Food Web बेहतरीन इसलिए है क्योंकि ऑल्टरनेटिव ऑप्शन है, उससे जो है आसानी मिलती है, स्टेबल रहता है कि अगर ये नहीं तो दूसरी चीज सही, ठीक है। चलिए, food webs also help in checking the overpopulation of highly reproductive species of plants and animals. Food web वो भी क्या करता है, ये चेक करता है। अब ये पॉइंट लोगों को समझ ही नहीं आता है कि पॉपुलेशन चेक कैसे करता है Food Web. तो Food Web में कहानी यह है कि मान लो, जैसे अगेन एक और एग्जांपल दूँगी, एग्जांपल में बड़े मजे हैं, ठीक है। मान लो जैसे एक फ्रॉग की पॉपुलेशन है एक एरिया में बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई, बहुत ही ज्यादा, और जो है वहाँ से एनवायरनमेंट को भी प्रॉब्लम आ रही है, एंड ये जो फ्रॉग है ना, ये जो फ्रॉग है ये बहुत ज्यादा ग्रास को खा ले रहे हैं, उसकी वजह से ग्रास भी खत्म हो जा रही है, तो कुछ तो करना पड़ेगा दया, यानी इन फ्रॉग को हटाना पड़ेगा। तो Food Web में बेहतरीन कहानी क्या होती है कि इस फ्रॉग को खाने वाला हॉक भी है, इस फ्रॉग को खाने वाला स्नेक भी है, और मान लो इस फ्रॉग को खाने वाला, एग्जाम्पल दे रही हूँ, लायन भी है।
तो Food Web में बेहतरीन कहानी ये है कि एक ऑर्गेनिज्म को खाने वाले बाकी सब भी हैं। तो अगर इसकी पॉपुलेशन को कम करना है, इनको एक्टिव करना होगा, इनको एक्टिव करेंगे ये इसे खाएगा और इसकी पॉपुलेशन जो है कंट्रोल में आ जाएगी। ठीक है, इसकी पॉपुलेशन जो है कंट्रोल में आ जाएगी। तो इस लाइन का सिंपल सा मतलब है। ठीक है, next, food webs also help in ecosystem development. Simple सी कहानी है, Food Web से जो है इकोसिस्टम भी डेवलप होता है, living and non living components के बीच में इंटरेक्शन भी सही साथ रहता है। ठीक, चलिए कैरेक्टरिस्टिक्स बिल्कुल क्लियर हुए, सिंपल से पॉइंट्स हैं। Now let's begin the last topic of this session, that is trophic level. शुरुआत से नाम आ रहा है trophic level, इतना तो समझ रहे हैं कहीं ना कहीं ये food chain और Food Web से ही लिंक्ड है। तो आइए इसकी बात करते हैं। The various steps representing organisms in, if, in a food chain at which the transfer of food and energy takes place are known as trophic level. Level का मतलब समझते हो, level 1, level 2, level 3, level 4, ऐसे चढ़ते जाना। या फिर सीढ़ी होती है, सीढ़ी स्टेप्स 1 2 3 4, धीरे धीरे स्टेप्स चढ़ते जा रहे हैं। यानी आप स्कूल में क्लासेस पढ़ रहे हो, पहले फर्स्ट क्लास में थे, सेकंड में, थर्ड में, ऐसे स्टेप चढ़ी है, लेवल पे आगे आए हो। वैसे ही ये जो आपको ध्यान से सुनना food chain दिखती है, इसमें हर स्टेप को, इसमें हर स्टेप को, यानी ये प्रोड्यूसर की स्टेप है इतनी, ये कंज्यूमर की स्टेप है, ये सेकेंडरी वाले, ये टर्शरी, इस हर स्टेप को कहा जाता है एक trophic level. क्या कहा जाता है? एक trophic level. घबराया मत करो, साइंस में सिंपल सी चीजों को बस साइंटिफिक टर्म दे दिया गया है भाई। एक एक स्टेप को, यानी ये प्रोड्यूसर्स की स्टेप है, एक प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी, तो इस हर स्टेप का नाम दे दिया गया है trophic level. I hope this is clear. The various trophic levels are given below. अब प्रोड्यूसर सबसे पहले आते हैं, प्रोड्यूसर सबसे पहले आते हैं, तो ये क्या बना देंगे? फर्स्ट trophic level. इतनी सी कहानी है। प्रोड्यूसर्स हमेशा पहले ही आते हैं। The plants or the producers which fix the solar energy and provide it for consumers constitute the first trophic level. तो ये first trophic level के अंदर आ जाएंगे। Similarly, primary consumers second trophic level में, secondary third trophic, fourth trophic, ऐसे ही trophic level जो है बढ़ते जाएंगे। इस टाइप से कहानी कुछ चलेगी। देखो प्रोड्यूसर्स की trophic level, ये जितने भी है फर्स्ट trophic level, ग्रास ले लो, ग्रीन ट्रीज ले लो, ग्रीन प्लांट्स ले लो, ग्रीन, अ, फ्लावरिंग प्लांट्स ले लो, क्रॉप्स ले लो, हरे वाले जितने भी हैं प्रोड्यूसर्स हैं first trophic level. Primary consumers like butterfly, grasshopper, ant, caterpillar, bee, second trophic level. ऊपर आ जाओ थर्ड पे, rat, sparrow, frog, fourth snake, owl, fifth, maximum ज्यादातर फिफ्थ तक जाता है, बहुत ज्यादा हाई नहीं होता है ये, ठीक है। द हर्बीवोर्स और the primary consumers form the second trophic level, और ये वाले नेक्स्ट वाले बनाएंगे थर्ड trophic level, और उससे आगे वाले बनाएंगे क्या, last trophic level. I hope this point is very clear.
Thus, in a food chain consisting of 4 trophic level, tertiary consumers are top carnivores, but in a food chain with 5 trophic levels, quaternary consumers are top carnivores. So top carnivores कौन होते हैं जो सबसे ऊपर आते हैं food chain में? Some example of top carnivores are eagle, tiger, lion, etc. These organisms are not preyed upon, instead they die of old age, disease and injury. यानी क्या, इन organisms को यूजुअली कोई खा नहीं सकता भाई, कोई मार नहीं सकता। इनका खात्मा कैसे होता है, ये खुद मर जाते हैं, कोई बीमारी हो जाती है, या फिर of course like normal ageing की वजह से मरते हैं। एंड then इन पे कौन एक्ट करते हैं, डीकम्पोजर्स एक्ट करते हैं और वापस से सॉइल में इनका न्यूट्रिशन दे देते हैं। क्लियर है trophic level, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है ये। Thus in a food chain, चलो ये कहानी तो हो गई क्लियर। अब एक बात मैंने कही थी कि ज्यादातर 4-5 से ज्यादा trophic level नहीं होते हैं किसी food chain में। तो सवाल उठता है मैम ऐसा क्यों? सो ये सवाल यहाँ भी आया है भाई, why the number of trophic level in a food chain is limited? 10, 12, 15 क्यों नहीं है, लिमिट क्यों है? तो उसी कहानी को पढ़ते हैं। At each trophic level in a food chain, a large portion of the energy is utilized for the maintenance of organism which occur at that trophic level and lost as heat. As a result of this, organism in each trophic level pass on less and less energy to the next trophic level than they increase. मैंने आपको कहा था कि आगे आके आपको मैं बताऊंगी एनर्जी फ्लो में एक 10% लॉ। तो जब आप ये 10% लॉ पढ़ोगे ना, तो बस अभी के लिए इतना समझो, मैंने सिर्फ आपके लिए डायग्राम रखा है, ये बैटरी टाइप दिख रहा है आपको, यानी ये बैटरी है, जितना ग्रीन में है ये समझो कि ये एनर्जी है। तो प्लांट्स के पास जो एनर्जी आई, ये देखो एकदम बढ़िया फुल बैटरी थी, और प्लांट्स ने जब ये एनर्जी पास की तो इसमें से मैक्सिमम परसेंट किस में चला जाता है बेटा, हीट के तौर पे लॉस हो जाता है। और देखो बेटा मेरे, ये पूरा हरा था और ये इतनी सी एनर्जी बची है। फिर यहाँ से पास हुई, हीट के फॉर्म में लूज हुई, इतनी सी बची। फिर टर्शरी तक गई, हीट के फॉर्म में लॉस हुई, इतनी सी बची। और भैया ऊपर तक जाने में तो ये इतनी सी बची है एनर्जी जो कि हीट के फॉर्म में लॉस है। अब मुझे एक बात बताओ कि फिफ्थ से ऊपर भी अगर मैं जाऊंगी तो ये तो ग्रीन बार बचेगा ही नहीं। अरे जब एनर्जी ही नहीं बचेगी तो क्या ट्रांसफर करोगे? पूरी story everything is based upon energy, that we want energy work करने के लिए। और जब एनर्जी ही नहीं रहेगी सो देयर इज नो नीड कि ये trophic level आगे बढ़े। So this is the reason because of loss of lots of energy due to heat, इस वजह से trophic levels लिमिटेड होते हैं और ना कि unlimited. And usually fifth number तक मैक्सिमम रहते हैं ये ज्यादातर फूड चेन्स में।
क्लियर है? The longer the food chain the less is the energy available to the final member. सबसे कम एनर्जी कहाँ होती है? जो सबसे पीछे आता है, फाइनल वाले को सबसे, आपने आई थिंक डायग्राम में ही देख के समझ गए होंगे कि सबसे ऊपर वाले को सबसे कम एनर्जी मिलती है। Food chains generally consist of 3 or 4 steps because after that the energy available for the next organism will be so small that it will be insufficient to sustain the life of that organism. There are, however, some food chains, ज़्यादातर में 3 या 4 स्टेप होती हैं, बहुत ही कम या रेयरली ऐसी कुछ food chain है जिसमें 5 स्टेप्स होती हैं, यानी 5 ऑर्गेनिजम्स होते हैं, but there are rarely more than 5 steps in a food chain. बहुत ही रेयरली, ना के बराबर 5 से ज़्यादा होते हैं। और उसका रीज़न भी हम समझ गए हैं क्योंकि एनर्जी बचती ही नहीं है उतनी भेजने के लिए। क्लियर? चलिए इसी के साथ खत्म होता है हमारा topic food chain, food web and trophic level. Hopefully आप सभी के डाउट्स क्लियर हुए होंगे। जो होमवर्क दिया है उसको कमेंट सेक्शन में बताना और वीडियो कैसा लगा ये भी बताओ ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलना। आपको बता दूं Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको मिलती है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, यानी मेरे लेफ्ट साइड में जो कोर्सेज दिख रहे हैं इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में है, तो आप जो है अपने फ्रेंड्स कज़न सबको सजेस्ट कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि आप हमारे 2-3 वीडियो देखोगे एंड हम आपसे किसी भी टाइप का चार्ज मांगेंगे या कोई कूपन कोड मांगेंगे। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोज़ हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। सेशन खत्म करने से पहले बता दूं कि अब Magnet Brains पे आपको मिलती हैं बुक्स एंड E-books, यानी जितना भी क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता है उन्हीं सबको हमने पुट डाउन कर दिया है इन बुक्स में। For example you will find different important, uh, question की बुक्स मिलेंगी, एमसीक्यू बुक्स हैं, चैप्टर की थ्योरी की बुक्स हैं एंड सो मेनी मोर। तो इन बुक्स को कैसे ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उस लिंक पे क्लिक कीजिए, एक फॉर्म खुलेगा, उस फॉर्म को फिल करके आपको सबमिट करना है और वेट करना है जब तक हमारी एमबी की टीम आपसे कॉन्टैक्ट करे। So see you all in the next session, till then good bye.